है गाईज, कैप्टेन इस हीर, तो क्या है आप लोग का? तो आज हम लोग बात करेंगे इस वीडियो में बहुती सीरियस टॉपिक के उपर अगर आप लोग कैरी मिनाटी का फैन हो तो ये वीडियो पूरा देखना, जरूर देखना क्योंकि आप अगर कैरी मिनाटी का सचा फैन हो, और कल को अगर कोई बंदा आपको बोले कि कैरी मिनाटी ने उसके साथ स्कैम कर दिया, उसके पास से पैसा लेके उसके चैनल को प्रमोशन नहीं दिलाया, तो आपको कैसा लगेगा? आप क्या बोलोगे उसको? कि नई यार कैरी मिनाठी ऐसा नहीं करता, कैरी मिनाठी बहुत अच्छा बंदा है, लेकिन आज की तारीक में ये चीज हो रहा है, कैरी मिनाठी नहीं कर रहा है, कैरी मिनाठी के नाम से एक बंदा है, वो सब को स्टैम कर रहा है, यूट्यूब पे एक चैनल है कैरी मिनाठी 20 20 million नाम से और उसके पास subscriber है 2,000,000 से उपर वो बंदा कह करता है कैरी का जो roast वीडियो होता है वो download मारता है then कैरी का जो part होता है जिसमें वो roast करता है वो clip cut मार के किसी भी TikTok या फिर किसी भी cringe वीडियो के बाद में वो डाल देता है then वो वीडियो हो जाता है viral 2,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 में खेल रहा है ये बंदा और ये सब करके बंदे ने गेन किया है 2,000,000 से उपर सब्सक्राइब आर और कुछ बंदे कमेंट में बोलेंगे ये भी talent होता है ये भी महनत होती है महनत तो गधा भी करता है स्टार बना दे, स्टेज पे नतवा दे, मूवी प्रमोट करवा दे इसको talent नहीं चोरी कहते हैं ये बात लेयर कर लो भेले अब इस बंदे के पास अंधा audience आच चुगा है कैरी मिनाटी के नाम से अब ये बंदा कर रहा है स्कैम वो भी कैरी मिनाटी के नाम से बंदे ने अपने community post में ये डाला है कि अगर आप लोगो promotion चाहिए आप लोगो subscriber चाहिए आप लोगो views चाहिए तो इस number पर contact कर सकते हो और नीचे किसका photo है कैरी मिनाटी का दिन बंदे community post देखकर उस number पर contact करता है उस बंदे को पैसा देता है कि हाँ भाई मतलब subscriber चाहिए मेरे को promotion चाहिए तो promotion करा दो और वो बंदा करता है scam 15-20 बंदे मेरे को बोले है कि भाई मेरे से पैसा ले लिया लेकिन promotion अभी तक नहीं मिला तो भाई कुछ करो इस camera का और एक बंदा ऐसा भी आया था जिसका 20,000 रुपे scam किया इस बंदे ने इस fake कैरी मिनाटी के नाम से जो channel चला रहा है इस बंदे ने 20,000 रुपे scam किया एक बंदे का वो बंदा एक middle class family से belong करता है उसने थोड़ा बहुत पैसा जमाया था और ममी पापा से कुछ पैसा लिया था उसके बाद 20,000 रुपे उसके पास था वो सारा का सारा पैसा सिर्फ और सिर्फ अपने channel grow कराने के लिए उस बंदे को दिया और उस बंदे ने scam कर दिया और मैंने जब उस बंदे से बोला कि भाई तेरे साथ जो कुछ भी हुआ है वो record करके मेरे को दे मैं अपने audience को बताऊंगा कि तेरे साथ ये सब चीज हुआ है तो उस बंदे ने अपनी identity reveal करने से मना कर दिया क्योंकि अगर उसके घरवाले को उसके parents को ये पता चले कि उसके बेटे ने इतना पैसा गवा दिया तो literally वो बंदा बोल रहा है कि उसको घर से निकाल दिया जाएगा और उस community post में 33k likes हैं और 33k में से अगर 200 भी लोग उसको 5000 रुपे करके दिया होगा ना तो भाई उस बंदे ने scam किया है 10 लाख रुपे आप लोग जो audience हो आप लोग जो viewers हो सारी चीज़ आप लोग के ऊपर है ये जो चीज़ चल रहा है ये सारे news channel को बताओ केरी मिनाटी को बताओ मतलब वो जो फेक बंदा ना जो भाई फेक प्रमोशन के नाम पे भाई पैसा कमा रहा है वो बंदा लिटरली बंदे को बोल रहा है कि भाई कैरी मिनाटी से मेरा link है क्योंकि मैं जो वीडियो डालता हूँ कैरी मिनाटी का हर एक footage वो कैरी मिनाटी से permission लेख के करता हूँ और कैरी मिनाटी मेरे को copyright strike नहीं देता तो इस चीज के बारे में हर एक news channel को बताओ आप लोगों का अगर channel है तो इस चीज के बारे में video डालो मेरा video re-upload करो चाहे कुछ भी करो लेकिन इस चीज को रोकना चाहिए और कैरी मिनाटी तक पहुंचाओ बात भाई कैरी मिनाटी को super chat करो के भाई तेरे नाम से scam चल रहा है market में देखते हैं इसके बाद क्या होता है कैरी मिनाटी अगर कुछ legal action लेता है इसके खिलाब तो बहुत ही अच्छा रहेगा मेरे हिसाब से तो इसलिए आप लोग की जिमेदारी बनती है इस बात को खेरी तक पहुंचाना तो अगर आप लोग के पास कुछ भी information रहता है इससे related या फिर किसी भी चीज से related या फिर मेरे से बात करना चाते हूँ आप लोग तो नीचे डिस्क्रिप्शन में डिस्कॉर्ड कर लिंक दिया हुए उधर जाओ क्लिक करो मेरा डिस्कॉर्ड सर्वर जॉइन करो चलो गाइस टेक टेर एंड बाई